आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाऊ डाउनलोड नाओ क्योशन है हमरे पास if f r to r में डिफाइन है define by f x equal to x square plus 1 then values of f inverse 17 आपको find करना and f inverse minus 3 आपको find करना ठीक है? तो inverse function अगर हमको find करना है तो हम क्या करते है? नेको सबसे पहले आपको f x given ये है x square plus 1 जब भी आपको किसी function का inverse find करना हो तो आप सबसे पहले क्या करते है? f x को y के equal put करते है ये first step होती है तो f x को मैंने y के equal put किया फिर second step होती है आपको आप क्या करते है? x को y की thumb में find करते है तो ठीक है x को y की thumb में find करते है तो x square equal होगा किसके? y minus 1 के तो x आजागा आपके पास कितना है? square root y minus 1 अब यहाँ अनिके बाद हम क्या करते है? यही जो x आपके 파स आया इसको dy और यह जो gy आपके पास आया? या यह जो g आया? यह g क्या होता है? inverse function होता है यही g हमारे पास क्या होता है? वचाहओ तो आप इसको x में लगत हो y में में चलता है आप x में भी लिख सकते है यही आपके पास f का inverse होता, मतलब f inverse x, तो root x is minus 1, यह आपके पास inverse function होता है, तो फिर्स्टों क्या है, f inverse 17, देख लेते कितना होगा f inverse 17, तो f inverse 17 आपको find करना था, यह होगा square root 17 minus 1, तो square root 16, और square root 16 किसके इक्वल होगा, 4 के इक्वल होगा, तो यह answers आदा, आपके पास 4, ठीक है, ऐसे हम बात कर लेते हैं, second f inverse, कितना पुछा होगा आपसे, minus 3 पे पुछा होगा, तो minus 3 पे पुछा होगा है, तो यह तो exist ही नहीं करेंगा, क्यों, यह देखो आप, minus 3 minus 1, ठीक है, तो यह तो आपके पास minus 4 कितना आपा होगा, minus 3, does not exist, यह एक्जिस्ट ही नहीं करेंगा, आपके पास, clear?